जी बिल्कुल, देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है। लगातार Keshav Prasad Maurya जिस तरीके से CM बनने के लिए जद्दोजहद करते हुए नजर आ रहे हैं, उससे ये साफ तौर पर जाहिर है कि अभी नहीं, इस उपचुनाव के बाद ही बड़ा उलटफेर हो सकता है। मुझे ऐसा लगता है कि जो कटेहरी और मिल्कीपुर सीट की जिम्मेदारी Yogi आदित्यनाथ ने ली है, अगर वहां पर वो फेल होते हैं तो जाहिर तौर पर कहीं ना कहीं अब वो जो CM पद की कमान है वो Keshav Prasad Maurya की तरफ जा सकती है।
आ, बिल्कुल, अब जिस तरीके से Keshav Prasad Maurya की बात कर लें, लगातार आम चुनावों के बाद ही वो इस तरीके से बयानबाजी, बयानबाजी तो खैर नहीं कह सकते, लेकिन जिस तरीके से Keshav Prasad Maurya जो हैं वो हरकतें करते हुए नजर आ रहे हैं।
उत्तर प्रदेश में उपचुनाव से पहले समाजवादी पार्टी और बीजेपी के बीच में जो तकरार देखने को मिल रही है, ऐसे में ये कहा जा रहा है कि क्या ये उपचुनाव जितना समाजवादी पार्टी के लिए अहमियत रखता है उतना भारतीय जनता पार्टी के लिए भी। लेकिन उपचुनाव से पहले एक बड़ी खबर निकल कर सामने आ जाती है Keshav Prasad Maurya को लेकर। Keshav Prasad Maurya का अचानक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करना क्या ये बताता है कि एक बार फिर से CM कुर्सी को लेकर Keshav Prasad Maurya और प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ के बीच में एक बड़ी तकरार देखने को मिल सकती है? और क्या यूपी का उपचुनाव बीजेपी इस वजह से हार सकती है क्योंकि CM कुर्सी का मसला कहीं ना कहीं फंसता नजर आ रहा है? सीधे सीधे तौर पर देखा जाए तो जो हालात इस वक्त उत्तर प्रदेश में बने हुए हैं, ये देखा जा रहा है कि बीजेपी ने ये ऐलान तो कर दिया है कि 9 सीटों पर अपने उम्मीदवार को उतारेंगे, एक सीट आरएलडी को दी गई है, लेकिन तमाम सीटों को लेकर अगर देखा जाए तो समाजवादी पार्टी भी बहुत बड़े हद तक जो रणनीति बना रही है और बड़ी जिम्मेदारी शिवपाल सिंह यादव को कटहरी से दे देना। उसके अलावा अगर बात करें फूलपुर और मिल्कीपुर जैसी सीट पर ऐसे प्रत्याशियों को उतारना जो कि बीजेपी के उम्मीदवारों को कड़ी टक्कर दे सकते हैं, क्या ये बताता है कि क्या सपा इस उपचुनाव को जीतने के लिए एक बड़ी तैयारी कर रही है? और क्या वाकई देखा जाए तो बहुत बड़े हद तक ये जो उपचुनाव है ये सपा के लिए मायने तो रखता है, लेकिन केशव प्रसाद का दिल्ली आना ये क्या इशारा कर रहा है? इसी मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे कुछ सहयोगी मौजूद हैं और अपने इन्हीं सहयोगियों से हम पूछेंगे और ये जानेंगे भी कि क्या उत्तर प्रदेश और दिल्ली के बीच में जिस तरीके से एक बार फिर हम देख रहे हैं कि एक ट्रेन जो है एक्सप्रेस दौड़ रही है Keshav Prasad Maurya की, क्या ये कुर्सी तक जाकर रुकेगी? माही हमारे साथ मौजूद हैं।
और देखिए, सबसे बड़ी बात अगर मैं बात करूं तो keshav Prasad maurya उत्तर प्रदेश में एक बड़े चेहरे हैं और कहीं ना कहीं उनका दिल्ली आना और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करना बहुत कुछ कहता है। माही, बहुत बहुत स्वागत सबसे पहले तो इस प्रोग्राम में। और सबसे पहला सवाल उत्तर प्रदेश को लेकर ही रहेगा कि उपचुनाव को लेकर हम देख रहे हैं कि नौ सीटों पर ऐलान कर दिया गया है बीजेपी की तरफ से, सपा छह सीटों पर, लेकिन इन चुनावों के स्थितियों को देखते हुए जहां काम करना चाहिए बीजेपी, बीजेपी के नेताओं को, keshav Prasad maurya का दिल्ली आना, pm Modi से मुलाकात करना, क्या ये बताता है कि सीएम कुर्सी को लेकर एक बार फिर जो लड़ाई है वो Yogi आदित्यनाथ और keshav Prasad maurya के बीच देखने को मिल रही है? जी।
जी बिल्कुल, देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है। लगातार keshav Prasad maurya जिस तरीके से सीएम बनने के लिए जद्दोजहद करते हुए नजर आ रहे हैं, उससे ये साफ तौर पर जाहिर है कि अभी नहीं, इस उपचुनाव के बाद ही बड़ा उलटफेर हो सकता है। मुझे ऐसा लगता है कि जो कटेहरी और मिल्कीपुर सीट की जिम्मेदारी Yogi आदित्यनाथ ने ली है, अगर वहां पर वो फेल होते हैं तो जाहिर तौर पर कहीं ना कहीं अब वो जो सीएम पद की कमान है वो keshav Prasad maurya की तरफ जा सकती है। वहीं ब्रजेश पाठक को दो सीटों का जिम्मेदारी दिया गया है और देखा जाए keshav Prasad maurya को भी दिया है करहल और सीसामऊ सीट का। तो ऐसे में आप देखिए कि कहीं ना कहीं ये, ये देखा जाए तो एक टेस्ट मोड पर रखा गया है, जो इस टेस्ट में पास हो जाएगा कहीं ना कहीं आने वाले दिनों में उसकी सीएम बनने की जो राह है वो आसान हो जाएगी। वहीं अगर Yogi आदित्यनाथ की बात करें तो Yogi आदित्यनाथ जिस तरीके से पल्लवी पटेल को लाने की कोशिश कर रहे थे, एक तरफ से देखा गया तो वो सप्रेस करने की कोशिश तो की और कहीं ना कहीं मामला भी शांत होता हुआ नजर आया। अखिलेश यादव भी ये बात कहते हुए नजर आए, जब keshav Prasad maurya Yogi आदित्यनाथ एक साथ आते हैं तो अखिलेश यादव कहते हैं कि शीर्ष कमान से ऑर्डर मिला है तभी दोनों साथ में दिख रहे हैं, अगर ऐसा नहीं होता तो कहीं ना कहीं पार्टी में बगावत हो गई होती। तो अखिलेश यादव को भी बखूबी अच्छी तरीके से पता है और इसीलिए उन्होंने मानसून ऑफर भी दिया था और उनको पता था कि कहीं ना कहीं पार्टी में अंदरूनी कलह जो है वो चल रही है और keshav Prasad maurya बगावत कर सकते हैं। और ये जो एक पूरा सिनेरियो कहीं ना कहीं सीएम पद का ही बनाया जा रहा है। कुछ दिन पहले ओपी राजभर मिलने पहुंचते हैं, संजय निषाद पहले ही दलितों के बड़े नेता के तौर पर उनको घोषित कर देते हैं। तो आप देखिए जो समीकरण बन रहे हैं keshav Prasad maurya के पक्ष में जाते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में अगर पीएम के लिए Yogi आदित्यनाथ का नाम आगे किया जाता है तो keshav Prasad maurya जाहिर तौर पर उत्तर प्रदेश के सीएम बनने के लिए पहले भागीदार जरूर होंगे।
अच्छा, समाजवादी पार्टी को टूटने से बचाने में अखिलेश यादव ने एक बड़ी भूमिका निभाई, शिवपाल यादव को जिम्मेदारी कटहरी से दे दी, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि क्या जो बीजेपी के अंदर हालात हैं वो जस के तस बने हुए हैं, क्योंकि keshav Prasad maurya का जो अगर मुलाकात, जो तस्वीरें हम देख रहे हैं, हालांकि कोई बयान इस पर नहीं सामने आया कि किस मुद्दे पर बातचीत हुई है, लेकिन कहीं ना कहीं ये बताता है कि समाजवादी पार्टी जहां चुनावों को गंभीरता से ले रही है तो बीजेपी अभी कुर्सी कुर्सी का खेल खेल रही है।
हम्म।
नहीं देखिए ऐसा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से हमलावर पहले रहती थी, चाहे 2019 के विधानसभा चुनाव आप देखिए, लोकसभा चुनाव देखिए या फिर 14 के देखिए, कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का जो स्टैंड रहा काफी मजबूत रहा है। लेकिन इस बार के जो लोकसभा चुनाव हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं शिथिल पड़ती हुई नजर आई और यही कारण है कि उसका फायदा अखिलेश यादव उठाते हुए नजर आए। तमाम ऐसे मुद्दे उठाते हैं जो भारतीय जनता पार्टी जिन पर फोकस नहीं करती है, शिक्षा, महंगाई, बेरोजगारी, ये तमाम मुद्दे हैं। और भारतीय जनता पार्टी की फिर से वही गलती है कि अब उनको केवल सीटों पर फोकस कर रहे हैं, जनता की क्या परेशानियां हैं उस पर उनका दिमाग नहीं जा रहा है। बस कटेहरी सीट पर कैसे जीत हासिल कर ले, मिल्कीपुर में कैसे कर ले और तमाम जो सीटें हैं वहां पर जीत कैसे हासिल कर ले। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की सबसे बड़ी गलती यही है। और अखिलेश यादव का भी कोई पल्ला भारी इसलिए नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि मोइन खान और नवाब सिंह का जिस तरीके से मुद्दा बाहर निकल कर आया है, ऐसे में Keshav Prasad Maurya भी खेल करने की कोशिश कर रहे थे, तो अखिलेश यादव भी कहीं ना कहीं डगमगाते हुए नजर आए। और भारतीय जनता पार्टी अगर इस बार के चुनाव को साध लेती है तो जाहिर तौर पर 2027 में फिर से एक बार योगी आदित्यनाथ ने ना सही, Keshav Prasad Maurya अगर CM बनते हैं तो उनकी सरकार आती हुई दिखाई देगी।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, ये बहुत बड़ी बात है कि जहां हम चुनावों को देख रहे हैं कि तमाम जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो चुनावों को जीतने के लिए बड़ी रणनीति बना रही है। देखिए, जहां बीजेपी ने ऐलान किया सीटों को लेकर, सपा ने भी ऐलान कर दिया गया, सपा ने ऐलान किया, लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि अचानक से Keshav Prasad Maurya फिर दिल्ली आ रहे हैं। तो क्या ये जो उपचुनाव है ये योगी आदित्यनाथ के लिए अग्नि परीक्षा से कम नहीं है? और क्या ये उपचुनाव अगर योगी आदित्यनाथ हार जाते हैं तो जो 27 का जो चुनाव है, क्या इसमें भी योगी आदित्यनाथ को बड़ा झटका लगेगा? इसी मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारी सहयोगी शालिनी भी मौजूद हैं। शालिनी, उत्तर प्रदेश की तस्वीरों को अगर देखा जाए तो बीजेपी की जो सहयोगी पार्टियां हैं उसमें से आरएलडी को केवल एक सीट दी गई है, निषाद पार्टी को कोई जगह नहीं दी गई, ओम प्रकाश राजभर की पार्टी को जगह नहीं दी गई है। और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि Keshav Prasad Maurya अगर दिल्ली की तरफ आ रहे हैं तो क्या दिल्ली में Pm Modi से मुलाकात करना ये क्या बताता है कि CM कुर्सी की जो लड़ाई है, मेरे को लगता है शायद अभी खत्म नहीं हुई है, लेकिन बहुत बड़े हद तक समाजवादी पार्टी इन तमाम गलतियों का फायदा उठाकर इस उपचुनाव को में बड़ी जीत हासिल कर सकती है। जी
आ, बिल्कुल, अब जिस तरीके से Keshav Prasad Maurya की बात कर लें, लगातार आम चुनावों के बाद ही वो इस तरीके से बयानबाजी बयानबाजी तो खैर नहीं कह सकते, लेकिन देखिए जिस तरीके से Keshav Prasad Maurya की अब भारतीय जनता पार्टी में भूमिका नजर आ रही है, ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को एक खतरा जो है वो सता रहा है कि Keshav Prasad Maurya क्या कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं, Keshav Prasad Maurya क्या भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जा सकते हैं, जिसको लेकर देखा गया था कि अधिवक्ता ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में जनहित याचिका भी दायर कर दी थी कि Keshav Prasad Maurya आखिरकार इस तरीके का बयान कैसे दे सकते हैं, इससे भारतीय जनता पार्टी की प्रतिष्ठा को यहाँ पर नुकसान पहुंच रहा है। लेकिन वहीं इलाहाबाद हाईकोर्ट की ओर से इस याचिका को खारिज कर दिया जाता है। कहा जाता है कि Keshav Prasad Maurya जो है वो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, ऐसे में अगर वो बयान देते हैं तो इससे कोई खासा प्रभाव नहीं पड़ सकता है, जिसके चलते याचिका पर तो सुनवाई नहीं हुई, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी के तमाम ऐसे नेता हैं जो अब चिंतित परेशान होते नजर आ रहे हैं उनके व्यवहार से, क्योंकि लगातार वो ओम प्रकाश राजभर से मुलाकात कर रहे हैं, लगातार कई विधायकों से, सांसदों से, सांसदों से मुलाकात करते नजर आ रहे हैं, उसकी जो फोटो है वो सोशल मीडिया पर पोस्ट कर रहे हैं। तो ऐसे में ये समझना काफी ज्यादा मुश्किल हो रहा है कि आखिरकार Keshav Prasad Maurya करना क्या चाह रहे हैं। क्या CM Yogi आदित्यनाथ के खिलाफ जाकर ये जताने का प्रयास कर रहे हैं कि उत्तर प्रदेश की सियासत में Keshav Prasad Maurya की भी एक महत्वपूर्ण भूमिका है और अगर उन्हें तवज्जो नहीं दी जाएगी तो वो आ, उनके खिलाफ जाकर उनके सहयोग में कई नेता खड़े हुए हैं उनके पीछे, अगर उनको तवज्जो नहीं दी जाएगी तो वो उन नेताओं को साथ लेकर कहीं दूसरी पार्टी में भी शामिल हो सकते हैं। कहीं ना कहीं कह सकते हैं हम डराने का प्रयास भी किया जा रहा है, जिससे आने वाले विधानसभा चुनावों में Keshav Prasad Maurya को CM गद्दी का दावेदार बनाया जा सके, क्योंकि CM की गद्दी के लिए जो कसाकसी है वो शुरू से लेके अभी तक चलती आ रही है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और देखिए, हमने अपने जो सहयोगियों से बातचीत की, इसमें एक बात जो है वो साफ तौर पर CM कुर्सी को लेकर चर्चा दोनों सहयोगियों ने कहा है कि CM कुर्सी को लेकर उत्तर प्रदेश में Yogi आदित्यनाथ और Keshav Prasad Maurya के बीच में रार देखने को मिल रही है। तो क्या CM कुर्सी का मसला ही भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में पूरी तरीके से बर्बाद कर देगा और क्या 27 का चुनाव भी बीजेपी के हाथ से फिसल जाएगा? क्या लगता है आप लोगों को, कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल पॉलिटिकल बाइट के साथ जुड़े रहिए।